पहाड़ों के उस पार एक बहुत ही खूबसूरत सा जंगल था, जहां एक छोटी सी चिड़िया अपने दो बच्चों के साथ रहती थी। चिड़िया जिस पेड़ पर रहती थी वो पेड़ बहुत ही सुरक्षित था, वहां पर किसी किस्म का कोई खतरा नहीं था। मगर मसला था तो सिर्फ भोजन का, क्योंकि चिड़िया को भोजन लाने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ती थी।
बच्चों, आसपास सारा दाना खत्म हो चुका है, हो सकता है मुझे दाना लेने कहीं दूर जाना पड़े और ये भी हो सकता है कि मुझे वापसी में देर हो जाए, इसीलिए आप अपना ख्याल रखना। ठीक है मम्मा, हम अपना ख्याल रखेंगे और आप भी अपना ख्याल रखना।
और फिर रानी चिड़िया वहां से दाने की तलाश में निकल पड़ती है। उड़ते उड़ते वो काफी दूर निकल आती है, मगर इसे दूर दूर तक कहीं कोई दाना दिखाई नहीं देता। रानी चिड़िया थक कर एक पेड़ पर बैठ जाती है।
आज तो खाना नहीं मिला, मेरे बच्चे घर पर भूखे होंगे, मैं कैसे ऐसे जा सकती हूँ, मुझे और भी आगे जाकर दाना देखना होगा।
इतना कहकर वो चिड़िया बेचारी फिर से दाने की तलाश में उड़ जाती है। उड़ते उड़ते शाम हो जाती है और चिड़िया को एक पेड़ पर एक छोटा सा लाल फल दिखाई देता है और चिड़िया वो फल देखकर बहुत खुश होती है।
अरे ये तो एक ही फल है, मगर कोई बात नहीं, ये फल मैं अपने बच्चों को खिला दूंगी और उनसे कहूंगी कि मैंने उधर ही एक फल खा लिया था।
और फिर वो फल लेकर चिड़िया वहां से उड़ जाती है। इधर रात काफी हो चुकी थी और अभी तक मम्मा चिड़िया घर नहीं लौटी थी, इसीलिए दोनों बच्चे बहुत ही ज्यादा परेशान थे।
भाई देखो रात हो चुकी है, मगर मम्मा अभी तक हमारे लिए दाना ढूंढ रही होंगी। देखो मम्मा हमारे लिए कितनी मेहनत करती है। हाँ लाली, अब हम बड़े हो चुके हैं और हमें अब अपनी मम्मा का हाथ बटाना चाहिए।
वो बच्चे अभी आपस में बातें कर ही रहे थे कि वहां पर उनकी मम्मा भी आ जाती है।
जो यहाँ करीब मुझे कोई भोजन नहीं मिला, इसीलिए मैं बहुत दूर गई थी। चलो अब ये भोजन आधा आधा करके खा लो।
सिर्फ एक ही फल देखकर बच्चे अपनी माँ से पूछते हैं,
मम्मा ये तो एक ही फल है, क्या आप भोजन नहीं खाएंगी? नहीं बेटा, ये फल आप दोनों के लिए है, मैंने तो वहाँ पर ही एक फल खा लिया था। बच्चों चलो अब रात काफी हो चुकी है, ये भोजन खाओ और सो जाओ।
इसके बाद लाली और गुग्गू वो दोनों वो मीठा फल खा लेते हैं। रात को मम्मा चिड़िया यूं ही भूख पर ही सो जाती है। सुबह हो जाती है। आज सवेरे मम्मा चिड़िया की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, लेकिन फिर भी वो भोजन लेने के लिए जा रही थी।
मम्मा आज आपकी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही, इसीलिए आप आज दाना लेने मत जाएं।
हाँ मम्मा, हमें पता है रात को आप भूख पर ही सो गई थी, क्योंकि हमें पता है कि आप हमारे बगैर कुछ नहीं खाती।
अपने बच्चों की बात सुनकर मम्मा चिड़िया उनसे कहती है,
बच्चों, आज मैं आपके लिए दाना लेने नहीं जाऊंगी तो कौन जाएगा? मम्मा, हम जाएंगे, हम जाएंगे आपके लिए दाना लेने, क्योंकि अब हम बड़े हो गए हैं। मम्मा, आपने बहुत मेहनत से हमारा पालन पोषण किया है, अब हमारा भी फर्ज बनता है कि हम भी आपका ख्याल रखें।
हाँ मम्मा, अब हम दोनों ने सोचा है कि आज के बाद आप भोजन लेने नहीं जाएंगी, बल्कि हम दोनों जाएंगे। आज के बाद आप बस आराम करेंगी।
अपने बच्चों की ये बातें सुनकर रानी चिड़िया की आंखों में खुशी के आंसू आ जाते हैं। उसे ये देखकर बहुत खुशी हो रही थी कि उसके बच्चे अब इतने बड़े हो चुके हैं कि वो अपनी माँ का सहारा बने। फिर वो दोनों बच्चे भोजन की तलाश में घर से निकल पड़ते हैं और एक पेड़ पर बैठते हैं।
यहाँ दूर दूर तक कुछ खाने को दिखाई नहीं दे रहा। गुगू भैया, हमें नदी के उस पार जाना चाहिए, शायद हमें वहाँ पर भोजन मिल जाए।
तुम ठीक कह रही हो लाली, हम उड़ते ही रहेंगे जब तक हमें कुछ खाने को ना मिल जाए। हम ऐसे खाली हाथ घर वापस नहीं जाएंगे।
इतना कहकर वो दोनों फिर से उड़ने लगते हैं और ये उनकी किस्मत अच्छी थी कि वो दोनों ठीक दिशा में आते हैं। वहाँ पर अंगूरों का एक खूबसूरत बाग था। इतने सारे अंगूर देखकर वो दोनों बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं।
गुगू भैया, ये देखो, यहाँ पर कितने मजे के अंगूर लगे हैं। अब हम जल्दी से इन्हें तोड़कर अपने घर ले जाते हैं।
हाँ लाली, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। मम्मा ये अंगूर देखकर बहुत खुश हो जाएंगी।
वो दोनों बहुत से अंगूर लेकर खुशी-खुशी अपनी घर की तरफ चल पड़ते हैं। इधर रानी उनका इंतजार कर रही थी और थोड़ी देर में बच्चे भी आ जाते हैं। इतने सारे अंगूर देखकर रानी चिड़िया तो बहुत हैरान थी।
बच्चों, मैंने तुम्हें बहुत मेहनत करके पाला है और मुझे गर्व है कि मेरे बच्चे भी अपनी माँ की तरह ही मेहनती हैं। मम्मा पापा हमें बड़ी तकलीफों से पालते हैं, इसीलिए हमारा भी फर्ज है कि हम भी उनकी खिदमत करें।
तुम ठीक कह रही हो लाली बहन, बुढ़ापे में हमें मम्मा पापा का सहारा बनना चाहिए।
इसके बाद वो तीनों मिलकर वो अंगूर खाने लगते हैं। प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।